गुड मॉर्निंग सभी छात्रों को। आज हम राष्ट्रीय आय के ज्ञात करने के जो तीन विधियाँ हैं, उन तीनों विधियों से जो प्रश्न होते हैं, उन प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न हल करने से पहले, हालाँकि हम पढ़ा चुके हैं इसको, राष्ट्रीय आय के आकलन की तीन विधियाँ कुल उत्पाद विधि, आय विधि और व्यय विधि। फिर भी थोड़ा हम इसका रिकैप करेंगे एक बार। एक बार जितना हमने पढ़ा है, किस प्रकार से गणना करनी है, उसको हम एक बार पहले रिवीजन करेंगे, फिर हम आगे क्वेश्चन में बढ़ेंगे। तो राष्ट्रीय आय ज्ञात करने की तीन विधियाँ हमारे पास थी। पहली विधि थी कुल उत्पाद विधि, इसको हम मूल्य वृद्धि विधि भी कहते हैं या मूल्य वृद्धि विधि कहते हैं। दूसरी विधि थी आय विधि, उत्पादन के जो साधन हैं उनकी जो आय होती है इसमें ज्ञात की। तीसरी विधि थी व्यय विधि, जो एक देश में कुल व्यय होता है उसका गणना करके हम व्यय विधि से करते हैं। तो सबसे पहले जो हमारी विधि है कुल उत्पाद विधि, कुल उत्पाद या मूल्य वृद्धि। मूल्य वृद्धि विधि का हमने पूरा एक उदाहरण बताया था किस प्रकार से मूल्य विधि हम दिखाते हैं मध्यवर्ती मूल्य को घटाते हुए प्रत्येक स्तर पर। तो इसमें जब हम देखते हैं ज्ञात, अब राष्ट्रीय आय ज्ञात करने के लिए गणना करते समय हम देखते हैं कि जो हमारे पास तीन क्षेत्र हैं, प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। ये तीन क्षेत्र हमारे पास उत्पादन के अर्थव्यवस्था के तीन क्षेत्र होते हैं, तृतीयक क्षेत्र। इन तीनों क्षेत्रों में जो उत्पादन किया एक वर्ष के अंतर्गत, एक वर्ष में जितना उत्पादन किया उसका मूल्य, एक लेखा वर्ष में कुल उत्पाद का मूल्य, कुल उत्पादन कितना किया, कुल उत्पादन का मूल्य जो बाजार मूल्य है एमपी निकलता है इसमें तीनों का, प्राथमिक क्षेत्र का भी, द्वितीय क्षेत्र का भी, तृतीय क्षेत्र का भी हमने निकाला, कुल उत्पाद का मूल्य निकाल दिया। अब इसमें से इन तीनों को जोड़ा हमने, ये तीनों क्या करें हमने जोड़ करने हैं। प्राथमिक क्षेत्र का कुल उत्पाद कितना था, द्वितीय क्षेत्र कितना था, तृतीय क्षेत्र का कितना था। उसके बाद जो मध्यवर्ती मूल्य था तीनों क्षेत्रों का, मध्यवर्ती मूल्य तीनों क्षेत्रों का, उसको हमने घटा दिया। घटाने पर हमें मिलेगा जो क्या, कुल मूल्य वृद्धि, कुल मूल्य वृद्धि ज्ञात होगी, जिसको हम ग्रॉस वैल्यू एडेड जीवीए भी कहते हैं। किस पर? मार्केट प्राइस पर। यह हमें जीडीपी मिला या जीवीए मिला किस पर? मार्केट प्राइस, बाजार कीमत पर। अब बाजार कीमत से हमने, हमें ज्ञात करनी है राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय होती है N N P at factor cost.
अब इस जीडीपी जीडीपी फैक्टर कॉस्ट से हमने पहुँचना है NNP factor cost NNP at factor cost पहुँचना है। तो इसमें हम देखते हैं कि इस जी का एक जो ग्रॉस है, ग्रॉस को हमने बनाना है नेट। तो ग्रॉस को नेट बनाने के लिए हम डिप्रिसिएशन जो मूल्य ह्रास है उसको घटाते थे। पहली बात, मूल्य ह्रास घटाते हैं ग्रॉस को नेट बनाने के लिए, और इस डोमेस्टिक को नेशनल बनाने के लिए हम विदेशों से प्राप्त शुद्ध net factor income from abroad NFIA जोड़ते हैं इसमें, और इस एफसी को, सॉरी यहाँ तो जीडीपी एमपी मिलेगा, इस एमपी को एफसी बनाने के लिए हम क्या करेंगे, एमपी में से माइनस करेंगे एनआईटी अर्थात शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, जिसमें हमारे अप्रत्यक्ष कर भी होंगे और माइनस सब्सिडी होगी। इसको हम घटाएँगे तो तब जाकर के ये हमारा ज्ञात होगा, ये हमें मिलेगा एनएनपी फैक्टर कॉस्ट, जिसको हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। इस प्रकार से यह है कुल उत्पाद विधि। अब दूसरी विधि हमारे पास होती है, दूसरी विधि हमारे पास है आय विधि। आय विधि देखिए, अब आय विधि में हमारा जो फैक्टर कॉस्ट एफसी निकलेगा, इसके बहुत सारे फैक्टर हैं। आय विधि में हम निकालते हैं, इसमें आय विधि से हम जीडीपी फैक्टर कॉस्ट निकालने के लिए जीडीपी फैक्टर कॉस्ट निकलेगा, क्योंकि फैक्टर की आय है। सबसे पहले कर्मचारियों का पारिश्रमिक, सबसे पहला होगा कर्मचारियों का पारिश्रमिक, जिसको हम मजदूरी वेतन आदि कहते हैं। इसके भी दो पार्ट होंगे। अच्छा, दूसरा होता है प्रचालन अधिशेष, दूसरा होता है प्रचालन अधिशेष। अभी देखते हैं कि करके फिर हम, और इसका तीसरा पार्ट है मिश्रित आय, तीसरा पार्ट है मिश्रित आय। अब जो कर्मचारियों का पारिश्रमिक है, इसके दो पार्ट और हैं। इसका एक पार्ट है जो मजदूरी के रूप में या वेतन के रूप में मिल रहा है, मजदूरी और वेतन के रूप में जो मिल रहा है वह है, उसके अतिरिक्त कुछ जो नियोक्ता हैं, जो मालिक हैं, अर्थात जो ऑनर्स हैं फैक्ट्री के या कहीं के भी जो उनको नौकरी में रख रहे हैं उन लोगों को, इन कर्मचारियों को, वो क्या करते हैं, उनके सामाजिक कल्याण हेतु कुछ व्यय करते हैं। अर्थात इसको हम कहते हैं नियोक्ता द्वारा, नियोक्ता मतलब जो मालिक है, नियोक्ता द्वारा वो जो कर्मचारी हैं, है ना, सामाजिक सुरक्षा पर व्यय, किसकी, उन कर्मचारियों की सामाजिक सुरक्षा पर या अन्य जो सामाजिक सुरक्षा व्यय किया, जैसे माना उन लोगों के लिए अस्पताल की सुविधा है, मेडिकल फैसिलिटीज हैं, या उनके बच्चों के लिए एजुकेशन की सुविधा है, या उनके लिए आवागमन के लिए ट्रांसपोर्टेशन है, या उनके रहने के लिए हाउसिंग है, ये सब चीज़ें जितना खर्च कर रहे हैं वो सब इसमें आ जाता है। अब प्रचालन अधिशेष ध्यान दीजिए, इसमें भी तीन पार्ट हैं। प्रचालन अधिशेष के तीन पार्ट हैं। इसका पहला पार्ट होता है लगान, भूमि के बदले लगान मिलता है। दूसरा है पूंजी के बदले ब्याज, और तीसरा है साहस के बदले लाभ। प्रचालन अधिशेष में तीन चीजें आई, लगान, ब्याज और लाभ। फिर से लाभ के और पार्ट हैं। जब हम लाभ में जाते हैं तो लाभ में पहला लाभांश जो कंपनी उनके शेयर धारकों को बांटती है, डिविडेंट इंग्लिश में लिखते हैं इसको, D E V I D E N T, dividend. एक कंपनी अपने लाभ का जिस भाग को अपने शेयर होल्डर्स में बांटती है लाभांश है। उसके बाद अगला है निगम लाभ कर, निगम लाभ कर, कॉर्पोरेट टैक्स कहते हैं इसको, जितना टैक्स कोई कंपनी देती है एक साल में, और अवितरित लाभ, अवितरित लाभ, लाभ का कुछ भाग, लाभ का कुछ भाग कंपनी अपने डेवलपमेंट के लिए, भविष्य में कुछ अन्य सुविधाओं के लिए बांटती नहीं है। जैसे जितना लाभ हुआ, लाभ के तीन पार्ट, एक पार्ट तो सबसे पहला पार्ट यहाँ समझें इसको, माना एक कंपनी ने अपने पास भविष्य के लिए रख लिया, वो अवितरित लाभ हो गया। दूसरा पार्ट कंपनी ने लाभ कर सरकार को दे दिया, निगम लाभ कर, कॉर्पोरेट टैक्स कहते हैं। तीसरा जो बचा उसको उन लोगों में जो शेयर होल्डर बांट दिया। तो तीन लाभ के पार्ट हैं, ये लाभ हो गया। अब उसके बाद मिश्रित आय जो होती है वह अनियोजित जो है, मिश्रित आय जो होगी वह क्या होगी, एक तो है अनियोजित जो उद्यम है, अनियोजित उद्यमों की आय, अर्थात जो छोटे मोटे दुकानदार हैं, रेहड़ी वाले हैं, जिनका कहीं पर इस प्रकार से नियोजित छोटे कुटीर उद्योग धंधे काम कर रहे हैं, या जो अनियमित जो कार्य कर रहे हैं, एक तो यहाँ मजदूरी वेतन मिला है, जो अनियमित दिहाड़ी मजदूर हैं उनमें भी इसी में आएगा। अनियमित जो मजदूर होंगे, कहीं पर उनका कोई रिकॉर्ड क्लियर नहीं होता है, तो ये सब मिश्रित आय में आएगा। इन सबको हम जब जोड़ेंगे, कर्मचारियों का पारिश्रमिक, प्रचलन अधिशेष और मिश्रित आय, इससे हमें क्या मिलेगा? GDP, gross domestic production at factor cost, क्योंकि यह सब आय जोड़ रहे हैं हम, आय जोड़ने से हमें जीडीपी एफसी मिलेगा। अब यहाँ पर ध्यान देंगे, जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, गणना करेंगे, कभी-कभी ये आपको जो ऊपर का पार्ट है हेड, इस पार्ट को भी दे देंगे, यहाँ से भी एक आध चीज़ दे देंगे। और जब माना ये आपको 6000 या 600 करोड़ रुपए दिया है, उसके बाद इसमें माना 400 मजदूरी है और ये 600 है तो 400 मजदूरी और 200 ये सब है। तो कभी क्या करते हैं क्वेश्चन में, इस 600 को भी दे देंगे, 400 यहाँ भी दे देंगे, उस समय इस 400 को छोड़ देना है, केवल 600 को लेना है। इसी प्रकार से प्रचलन अधिशेष में भी माना ये 1000 रुपया है, इस 1000 में माना लगान 200 है, ब्याज 300 है और लाभ 500 है। तो लाभ के भी और पार्ट हैं, लाभांश 200 और निगम लाभ कर 200, अवितरित लाभ 100, इस प्रकार से। अगर हजार हमें यहाँ दे दिया तो फिर हमें ये कुछ देखने नहीं है, इनको पहचानना है कि यह सब इसके अंतर्गत है, इसलिए इनको हमने फिर दोबारा हम इनको नहीं जोड़ेंगे। अगर यहाँ पर हमें दे दिया लगान, ब्याज, लाभ दे दिया और लाभांश के भी लाभांश भी दे दिया, तो लाभ को ले लिया तो फिर लाभांश को लेने की आवश्यकता नहीं होगी। ये ध्यान देंगे जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो, कि जो हमारे मूल हेड हैं, मूल हमारे कर्मचारियों का पारिश्रमिक, प्रचालन अधिशेष और मिश्रित आय, ये तीन मूल हैं। मूल के फिर इसमें दो पार्ट इसके होंगे, मजदूरी वेतन और नियोक्ता द्वारा जो कर्मचारी हैं उनके उनके सामाजिक सुरक्षा के लिए जो व्यय किया जा रहा है। और प्रचालन अधिशेष में तीन हेड हैं मुख्यतः, लगान, ब्याज और लाभ। लाभ के फिर से तीन पार्ट हैं। इस लगान में रॉयल्टी भी आ जाएगी, ध्यान देना। रॉयल्टी, रॉयल्टी का मतलब जो कोई व्यक्ति कुछ विशेष मानसिक कार्य, माना किसी ने एक समझ ऐसे किसी ने किताब लिखी या किसी ने कोई गाना गाया, उस किताब जितनी किताब बिकती है, जो उस किताब को बेच रहा है प्रकाशक, वह जिस व्यक्ति ने किताब लिखी है उसको एक निश्चित फिक्स होता है, जितना उनकी बातें फिक्स होती होंगी उस पर उसको प्रति किताब के हिसाब से उसको जो पैसा देता है जब तक किताब बिकेगी उसको रॉयल्टी कहेंगे। तो रॉयल्टी भी इसी में आ जाएगी, यहाँ पर ध्यान देंगे इसको। तो ये अब यहाँ हमें जीडीपी एफसी मिला, जीडीपी एफसी मिलता है इसमें, जीडीपी एफसी फैक्टर कॉस्ट हमें निकालना है यहाँ से एनडीपी एनएनपी फैक्टर कॉस्ट, राष्ट्रीय आय निकालना है। तो इस जी का एन करने के लिए हमने बार बार बताया आपको, डिप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे और इस डी का एन करने के लिए एनएफआईए को प्लस कर देंगे, ये हमारा एनएनपी फैक्टर कॉस्ट हो जाएगा। इस प्रकार से हम यहाँ याद करेंगे। अब जो तीसरी विधि इसमें आती है हमारी व्यय विधि।
व्यय विधि में ध्यान देंगे, व्यय विधि एक्सपेंडिचर मेथड। अब व्यय विधि के अंतर्गत हमारा जो जीडीपी आएगा वह किसमें आएगा? जीडीपी, क्योंकि व्यय मार्केट में हो रहा है तो मार्केट प्राइस में आएगा। जीडीपी मार्केट प्राइस में व्यय विधि में क्या क्या चीजें आती हैं? सबसे पहले आता है निजी अंतिम उपभोग व्यय, जो निजी मतलब जो व्यक्तिगत प्राइवेट का हो रहा है, जो निजी अंतिम उपभोग व्यय ये आएगा। अर्थात जो निजी फर्में हैं या जो व्यक्ति हैं, जो उपभोक्ता हैं, वह साल में कितना कुल व्यय कर रहे हैं। दूसरा इसमें आता है सरकारी अंतिम उपभोग व्यय, सरकार भी व्यय करती है, सरकारी अंतिम उपभोग व्यय। इसके बाद इसमें आएगा सकल पूंजी निर्माण, सकल पूंजी निर्माण अर्थात एक वर्ष में कितना पूंजी निर्माण हुआ। इसके बाद इसमें आएगा स्टॉक परिवर्तन, स्टॉक परिवर्तन कितना स्टॉक पिछले वर्ष था, कितना हमने बढ़ाया जो हमने उत्पादन किया। उसके बाद इससे हमारा जीडीपी एमपी आएगा इतनी चीजों से। अब निजी अंतिम उपभोग व्यय में इसमें जो परिवार हैं वो व्यय कर रहे हैं, जो प्राइवेट फर्में हैं वो व्यय कर रहे हैं। अंतिम ध्यान देना, यहाँ पर एक शब्द आया है अंतिम का मतलब है उसके बाद फिर उसमें उत्पादन कार्य नहीं, जैसे हमने आय विधि में पढ़ा था मध्यवर्ती उपभोग को घटा दिया था, तो यह भी अंतिम उपभोग व्यय, जब कोई फर्म अपने लिए सामान ला रही है उस पर जो व्यय कर रही है उस अंतिम व्यय है, या कोई परिवार में जा रहा है कोई उपभोग की वस्तु, वह परिवार उसका उपभोग कर रहा है तो वह अंतिम उपभोग व्यय होगा। उस प्रकार सरकार का भी अंतिम उपभोग व्यय, सरकार जो वस्तुओं का क्रय कर रही है वह उपभोग हेतु कर रही है, जैसे जो सरकारी जो जितने भी खर्चे होते हैं सरकार के दैनिक कार्यक्रमों में वो सब। और सकल पूंजी निर्माण के फिर इसमें पार्ट होंगे, सकल पूंजी निर्माण में से पार्ट होंगे सकल स्थायी घरेलू पूंजी निर्माण, इसके पार्ट होंगे सकल स्थायी घरेलू पूंजी निर्माण, एक हो गया। दूसरा हो गया इसी में और आता है एक आवास निर्माण पर व्यय, जो आपके आवास हैं, सरकारी आवास या कोई भी व्यक्ति आवास बना रहा है, हाउसिंग जो सोसाइटीज होती हैं, आवास निर्माण पर व्यय भी सकल पूंजी निर्माण पर आएगा। ये तो स्थायी घरेलू पूंजी निर्माण का मतलब हुआ, ये घरेलू का मतलब देश के अंदर है, ध्यान देना। अर्थात एक देश के जो फैक्ट्री के मालिक हैं, एक देश में फैक्ट्री में कितना पूंजी निर्माण कर रहे हैं उद्योग धंधों में, वह है वो पूंजी घरेलू पूंजी निर्माण। और कितने मूल्य के घर बन रहे हैं, रिहायशी घर, आवासीय घर बन रहे हैं। और सार्वजनिक निवेश व्यय, सार्वजनिक मतलब सरकार द्वारा कितना निवेश व्यय किया जा रहा है, ये सब इसमें आएगा। और स्टॉक परिवर्तन को हम समझते हैं कि जो हमारा अंतिम स्टॉक कितना था, अंतिम स्टॉक माइनस प्रारंभिक स्टॉक तो हम स्टॉक परिवर्तन कहेंगे उसको। जैसे माना एक, हम देखें, माना एक फैक्ट्री, एक फर्म कहती है कि मैंने इस वर्ष में 500 गाड़ियों का उत्पादन किया, अर्थात 500 गाड़ियाँ बेची हैं। अब 500 गाड़ियाँ बेची हैं तो उससे अंदाज नहीं आएगा कि कितना उत्पादन किया। उत्पादन करने के लिए देखना पड़ेगा उसका प्रारंभिक स्टॉक क्या था। माना वर्ष शुरू होते समय एक अप्रैल को उसके पास 50 गाड़ियाँ थी, ये प्रारंभिक स्टॉक है। और वर्ष अंत होते होते भी उसके बाद माना पचासी गाड़ियाँ हैं, तो परिवर्तन ज़ीरो हो गया। इसका मतलब उसने 500 का उत्पादन किया होगा, तब 500 गाड़ियाँ उसने बेची। अब अगर अंतिम में 150 हो जाता है, अंतिम स्टॉक उसका 150 हो गया है माना, प्रारंभिक 50 था, अंतिम 150, 100 गाड़ियाँ, अर्थात 100 गाड़ियाँ उसकी बिकी नहीं है वो उत्पादन की, और 500 गाड़ियाँ उसने बेच दी हैं, तो कुल उत्पादन 600 होगा इस समय, इस स्थिति में। उत्पादन कितना? 600 इस स्थिति में होगा। अगर ये प्रारंभिक स्टॉक 50 था और अंतिम स्टॉक माना 25 बच गया है इसका, और वो कहता है कि मैंने 500 गाड़ियां बेची हैं, तो 500 गाड़ियां बेची हैं, स्टॉक परिवर्तन माइनस में है तो 25, तो आपका 475 गाड़ियों का ही उसने उत्पादन किया उस वर्ष। तो ये है आपका व्यय विधि है। इस प्रकार से हम स्टॉक परिवर्तन इसमें निकालेंगे। अब ये आपके इनसे हमारा जीडीपी एमपी निकलेगा। जीडीपी एमपी के बाद फिर इसमें एक चीज और आता है कि जो हम वहां देख रहे थे एक्स माइनस एम भी यहाँ पर एक और आएगा, अर्थात एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का अंतर, कितना हमने बाहर से मंगाया और कितना हमने बाहर को बेचा, इनका जो अंतर आएगा, हमने कितना बेचा, माना ये आपका हमने 100 गाड़ियां बाहर बेची और 50 गाड़ियां बाहर से मंगाई, तो इसका अंतर 50 हो गया। अगर हमने 100 गाड़ियां बेची, 150 गाड़ियां मंगाई, तो माइनस में माइनस पचास होगा ये, तो हमने इंपोर्ट अधिक किया है, उत्पादन कम किया है। यहाँ यहाँ का देश की आय नहीं है, फिर विदेशों की आय हो, ऐसी स्थिति में यहाँ पर देश की आय हो रही है, क्योंकि हम देश से विदेशों को बेच रहे हैं, उसके बदले हमें पैसा मिलेगा। तो ये आपका एक्स माइनस एम भी इसमें आएगा। अब इसके बाद जीडीपी एमपी आएगा, फिर वही इस डी का डोमेस्टिक का हमने नेशनल करना है तो एनएफआईए विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय को जोड़ेंगे, मूल्य ह्रास को घटाएंगे, मूल्य ह्रास जो है डिप्रिसिएशन उसको घटाएंगे, और इसमें से शुद्ध अप्रत्यक्ष कर एनआईटी घटा देंगे तो फैक्टर कॉस्ट हो जाएगा। इस प्रकार से हम आय की गणना करेंगे। ये तीनों विधियां हो गई, आय विधि, व्यय विधि और कुल उत्पाद विधि या मूल्य वृद्धि विधि उसको कहते हैं हम। अब हम क्वेश्चन देखते हैं, आपकी किताब में जो क्वेश्चन है, एक बहुत सिंपल क्वेश्चन, उससे हम बढ़ते हैं, फिर आगे समझ में आएगा आपके। राजू हजाम, हजाम राजू एक दिन में बाल काटने के लिए पाँच सौ रुपये का संग्रह करता है। एक दिन में कितना रुपया संग्रह कर रहा है वह है पाँच सौ रुपया, अर्थात पाँच सौ रुपया उसने जो लोगों के बाल काटे, माना अगर पचास रुपया ले रहा है तो एक से उसने दस लोगों के बाल काटे। एक दिन में उसके उपकरण में पचास रुपये का मूल्य ह्रास हो रहा है। अब जो जो उसके, माना उसका क्रीम लगा या उसने कुछ लाइट जली है, जो भी उसमें जो उपकरण है उनमें घिसावट में पचास रुपया है। अब चार सौ पचास बचे, पचास तो उससे खर्च हो गए उन चीज़ों में। अब चार सौ पचास बचे, चार सौ पचास में से तीस रुपये बिक्री कर दे रहा है, जो अप्रत्यक्ष कर है, उस चार सौ पचास में से तीस रुपये मतलब चार सौ बीस बचा। अब दो सौ रुपये घर को ले जा रहा है, दो सौ रुपये अपने घर को ले गया और दो सौ बीस, चार सौ बीस, दो सौ बीस किसमें उन्नति और उप, नए उपकरणों को क्रय करने में व्यय करता है। अब दो सौ बीस कहाँ खर्च कर रहा है? आगे के लिए, एडवांस कुछ अपने बचत बढ़ाने के लिए, पूंजी बढ़ाने के लिए, जिसको हम पूंजी निर्माण भी कह सकते हैं। जो हमारा ये था आ, सकल पूंजी निर्माण वाला भी इसमें आ जाएगा। अब इसके बाद वह अपनी आय में से बीस रुपये आयकर के रूप में, अब जो दो सौ रुपये घर ले गया उसमें से भी बीस रुपये उसने इनकम टैक्स दे दिया, उसकी इनकम है डायरेक्ट टैक्स। और इसके आधार पर आपको बताना है कि सकल घरेलू उत्पाद कितना था, बाजार कीमत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद कितना था, कारक लागत अर्थात साधन लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद कितना, और वैयक्तिक आय क्या, वैयक्तिक प्रयोज्य आय क्या है, ये हमें निकालना है। अब अब इसके लिए देखिए, सबसे पहले कुल कितना, कुल संग्रह उसने किया, कुल संग्रह उसके पास कुल रुपया आया पाँच सौ, पाँच सौ, और मूल्य ह्रास कितना है उसका, मूल्य ह्रास जो उसका घिसावट है वह कितना है, पचास रुपया, मूल्य ह्रास पचास रुपया है। और ये हो गया। उसके बाद बिक्री कर, बिक्री कर जो अप्रत्यक्ष कर है, इनडायरेक्ट टैक्स है, वह कितना है, वह है तीस रुपया, इनडायरेक्ट टैक्स तीस रुपया है। उसके बाद अगला जो हमें दिया है लाभांश, जो उसका बचा लाभांश कितना, दो सौ रुपया वह अपने घर को ले गया, जो उसका लाभ है, दिन भर की इनकम है। यहाँ पर लाभांश कह सकते हैं या इसकी हम कह सकते हैं जो उसकी आय है, अगर हम आय विधि में हम हल कर रहे हैं तो जो उसकी आय है, ये मजदूरी वेतन भी कह सकते हैं, पारिश्रमिक भी कह सकते हैं लाभांश को हम, ठीक है। इसमें लाभांश में यह पारिश्रमिक भी है एक प्रकार से, पारिश्रमिक जो उसका था दो सौ रुपया घर ले गया हुआ है, ये हो गया दो सौ रुपया। उसके बाद जो उसने व्यय करने के लिए बचाया उन्नति उपकरणों के लिए अर्थात पूंजी निर्माण के लिए, उसको हम प्रतिधारित आय भी कहते हैं। एक शब्द आएगा यहाँ पर, प्रतिधारित आय कितना है, दो सौ बीस रुपया। ये हमें जानकारियां दी हैं। हमें ज्ञात करना है सबसे पहले सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, जीडीपी निकालना है तो ये क्या होगा, जो सकल घरेलू उत्पाद है वह अगर बाजार कीमत कहता है तो पूरा पाँच सौ रुपया, ग्रॉस है, उसमें कुछ घटाना नहीं है, कुछ नहीं, जितना उसने कमाया वह है gross domestic production market price है। अगर फैक्टर कॉस्ट पर कहता है, जीडीपी फैक्टर कॉस्ट पर कहता है, तो क्या होगा इसमें से? इसमें से टैक्स घट जाएँगे। कौन से? जो ये वाले थे इनडायरेक्ट टैक्स, एनआईटी हम कहते थे जो सब्सिडी वाला, एनआईटी वाला पार्ट घट जाएगा, तो जीडीपी एमपी माइनस एनआईटी अर्थात शुद्ध अप्रत्यक्ष कर जो घटते थे यहाँ पर वो घटेंगे इसमें, तो ये हो जाएगा आपका 500 में से एनआईटी घटा 30 बराबर 470 रुपया जीडीपी एमपी हुआ उसका। अब जो आगे बढ़ना है, अगला बी पार्ट पूछा हमसे, ए में बी में पूछा है बाजार कीमत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय। बी में पूछा है बाजार कीमत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय, शुद्ध net national production at market price, शुद्ध राष्ट्रीय आय। अब शुद्ध राष्ट्रीय आय यहाँ पर चूंकि विदेशों से कोई संबंध नहीं है, एक व्यक्ति का अपने घरेलू है, तो जो यहाँ पर एन और डी का अंतर नहीं होगा, शुद्ध राष्ट्रीय आय ही शुद्ध घरेलू आय होगी। हमने क्या करना है, इस जी और एन को चेंज करना है, मार्केट प्राइस हमारे पास है, तो जीडीपी हम कह सकते हैं जीएनपी है, इसको हम जीडीपी, क्योंकि इसमें ये बंद अर्थव्यवस्था की तरह है, इसमें विदेशों से प्राप्त आय का कोई संबंध नहीं है, इसलिए इसको हम जीडीपी या जीएनपी कहेंगे। हमें निकालना है इसको, तो G GNP market price minus minus कौन सा, मूल्य ह्रास, डिप्रिसिएशन। तो जीएनपी मार्केट प्राइस कितनी हमारी है, जीएनपी मार्केट प्राइस 500 है, और मूल्य ह्रास हमारे पास कितना दिया उसने, जो मूल्य ह्रास था वह 50, तो ये 450 रुपया बाजार कीमत पर क्या हो गया, शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद या शुद्ध घरेलू उत्पाद ये हो गया, ये आ गया। अब तीसरा पार्ट पूछा है सी, सी पूछा है साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय अर्थात जी एन पी शुद्ध, sorry N N P at factor cost बराबर N N P at market price minus market price से फैक्टर कॉस्ट तो एन आई टी शुद्ध कर घट जाएंगे, तो ये हो जाएगा आपका 450 तो था, 450 में से टैक्स घट गए तो 420 रुपया ये आपका साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय या शुद्ध घरेलू आय हो गई यहाँ पर। अगला पूछा है वैयक्तिक आय। अब एक है वैयक्तिक आय, वैयक्तिक आय का निकालने के लिए हम निकालते हैं कि उसकी शुद्ध राष्ट्रीय आय क्या है। शुद्ध राष्ट्रीय आय में से जो उसका ये जो प्रतिधारित आय है या जो पूंजी निर्माण किया है उसको घटा देंगे। तो वैयक्तिक आय में से हम करेंगे शुद्ध राष्ट्रीय आय, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय आय, net national income on factor cost minus प्रतिधारित आय, जो हमने कहा था उसने व्यय किया कहाँ पर, आगे की उन्नति के लिए, नए उपकरणों के लिए व्यय किया, उसको प्रतिधारित आय भी कहते हैं। प्रतिधारित आय घट जाएगी तो 420 में से घटेगा 220, तो 200 रुपया उसकी वैयक्तिक आय होगी। अब प्रयोज्य वैयक्तिक आय, एक शब्द और आया, वैयक्तिक प्रयोज्य आय, वैयक्तिक प्रयोज्य आय। वैसे भी देखिए वो जो 200 घर ले गया था वह उसकी वैयक्तिक आय थी, जो 200 लाभांश या पारिश्रमिक के रूप में जो घर ले गया था वह उसकी वैयक्तिक आय थी। वैयक्तिक प्रयोज्य आय क्या है अब? ये होती है जो उसकी वैयक्तिक आय है, वैयक्तिक आय में से टैक्स कौन सा, प्रत्यक्ष कर जो सीधा दिया हो, वैयक्तिक प्रयोज्य आय बराबर वैयक्तिक आय ऋण प्रत्यक्ष कर, प्रत्यक्ष कर। वैयक्तिक आय थी 200 जो ये थी, और प्रत्यक्ष कर है हमारे पास जो उसे टैक्स दिया, मूल्यह्रास, बिक्री कर, लाभांश, एक कर का दिया था बीस रुपया कहीं, टैक्स दिया था उसने, टैक्स दिया बीस रुपया, अपनी आय में से बीस रुपया आयकर के रूप में दिया, तो बीस रुपया घट जाएगा तो एक सौ अस्सी रुपया उसकी वैयक्तिक प्रयोग, अर्थात वह खर्च करने के लिए उसके पास कितनी है, एक सौ अस्सी रुपया अपने घर के खर्च के लिए उसके पास बचता है, उसको हम वैयक्तिक प्रयोज्य आय कहते हैं। इस प्रश्न से आप थोड़ा समझ गए होंगे क्वेश्चन का पैटर्न कैसे हमने हल करना है। तो हम आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सातवां देखिए, प्रश्न नंबर सात है, मान लीजिए कि किसी वर्ष विशेष में एक देश का सकल घरेलू उत्पाद बाजार कीमत पर अर्थात जीडीपी मार्केट प्राइस ग्यारह सौ करोड़ रुपया है। विदेशों से प्राप्त निबल, निबल मतलब शुद्ध होगा, निबल कारक आय सौ करोड़ रुपए थी। अब निबल कारक ध्यान देना, विदेशों से प्राप्त शुद्ध या निबल कारक आय, एक चीज ध्यान देना, निबल या शुद्ध, इसको हम लिखते हैं एन एफ आई ए लिखते हैं, net factor income from abroad. इसका मतलब हुआ कि विदेशों से कितना आया, विदेशों से, विदेशों से आया कितना माइनस विदेशों को गया कितना, उसका अंतर। अगर हमारे देश में विदेशों से कम आ रहा है, यहाँ से अधिक जा रहा है विदेशों को, तो ये माइनस में आएगा। अगर विदेशों से हमारे देश को अधिक पैसा आ रहा है, यहाँ से विदेशों को अधिक जा रहा है, तो वह प्लस में आएगा। इसको हम शुद्ध तब कह दिया हमने, एन एफ आई ए कह दिया। शुद्ध, शुद्ध मतलब जो आया और गया उसका अंतर।
सौ करोड़ रुपया था। अप्रत्यक्ष कर मूल्य उपदान का मूल्य 150 करोड़ रुपया। अप्रत्यक्ष कर और मूल्य उपदान यहाँ पर दे दिया आपको एनआईटी दे दिया है, दोनों को हिसाब लगा के एनआईटी दे दिया 150 करोड़ रुपया। राष्ट्रीय आय 850 करोड़, तो मूल्य ह्रास के समस्त मूल्य की गणना करें। तो अब यहाँ पर डिप्रिसिएशन निकालना है, मूल्य ह्रास कितना हुआ। आपको दिया है सकल और आपको दिया है राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय में N F N N P factor cost होता है। पहले हम देख लेते हैं हमें क्या क्या दिया है, उसके बाद हम जो ज्ञात करना है उसको ज्ञात करेंगे। हमें दिया है यहाँ पर सबसे पहला बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद G D P at market price दिया है हमें ग्यारह सौ करोड़ रुपया। ग्यारह सौ करोड़ रुपया हमें जीडीपी मार्केट प्राइस दिया है। उसके बाद दिया है विदेशों से शुद्ध आय एन एफ आई ए दिया है 150 करोड़ रुपया। और राष्ट्रीय आय N N P at factor cost, राष्ट्रीय आय जो होगी National Income, उसको हम इस प्रकार से दिखाएंगे, एन एन पी फैक्टर कॉस्ट होगी वह है 850 करोड़ रुपये। और उसके बाद दिया है तीन चीज दी है इसमें हमें, और हाँ, और एन आई टी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर दे दिया हमें एक सौ पचास, एक सौ पचास शुद्ध अप्रत्यक्ष कर दे दिया। तो राष्ट्रीय आय से हमने निकालना है जीएनपी निकालना। हम यहाँ से बढ़ेंगे इधर से कि जीडीपी दिया है, जीडीपी से हम पहले जीएनपी निकाल लेंगे। तो gross national production at market price हो जाएगा, जीएनपी निकालना है gross domestic production at market price plus N F I A, विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय जुड़ जाएगी इसमें, तो हमारा जीडीपी निकलेगा जीएनपी। हम करेंगे क्या, ध्यान दीजिए, हम इस एनएनपी फैक्टर कॉस्ट निकालेंगे, N N GNP factor cost निकालेंगे, उसमें से फिर घटा देंगे जीडीपी फैक्टर कॉस्ट, तो हमारा ग्रास जो आपका ह्रास निकल जाएगा। ये हो जाएगा जीडीपी फैक्टर कॉस्ट है, जीडीपी मार्केट प्राइस ग्यारह सौ रुपया, धन एनएफआईए है सौ, तो ये हो गया बारह सौ करोड़ रुपया हमारा जीएनपी मार्केट प्राइस हो गया। अब जीएनपी मार्केट प्राइस से हमने निकालना है GNP factor cost, GNP factor cost निकालना है, तो ये हो जाएगा जीएनपी मार्केट प्राइस, अर्थात जो फैक्टर कॉस्ट से मार्केट प्राइस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें हम जो टैक्सेज हैं, जो एनआईटी है, मार्केट प्राइस में से घटा देंगे, एनआईटी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर उनको घटा देंगे तो हमारा फैक्टर कॉस्ट निकल जाएगा। मार्केट प्राइस हमें मिला है, जीएनपी मार्केट प्राइस हमें मिला है और एनआईटी हमें दिया है, तो उस मार्केट प्राइस को फैक्टर कॉस्ट करना है तो हम एनआईटी को घटाएंगे। तो हमारे पास बारह सौ रुपया मार्केट प्राइस जीएनपी है, एनआईटी है एक सौ पचास रुपया, तो घटा हमारा ये आ गया एक हज़ार पचास रुपया जीएनपी फैक्टर कॉस्ट हो गया। अब जीएनपी फैक्टर कॉस्ट एक चीज़ मिल गया हमें, और एनएनपी फैक्टर कॉस्ट ये मिला है हमें, दिया है। अब हमें निकालना है ह्रास, अर्थात जीएनपी और एनएनपी का जो अंतर होगा ग्रॉस को नेशनल करने वाला या नेशनल को ग्रॉस करने वाला जो अंतर वो कौन है, मूल्य ह्रास है। तो मूल्य ह्रास का सूत्र हो जाएगा यहाँ पर, मूल्य ह्रास बराबर जो जी है GNP factor cost, GNP factor cost minus NNP factor cost. GNP factor cost दस सौ पचास ऋण आठ सौ पचास बराबर ये हो जाएगा दो सौ करोड़ रुपया मूल्य ह्रास हो जाएगा यहाँ। इस प्रकार से ज्ञात करेंगे इसमें। फिर ध्यान दें, हमें जो दिया था, हमें दिया था जीएनपी जीडीपी मार्केट प्राइस, बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद दिया था, विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय दिया था और शुद्ध अप्रत्यक्ष कर दिया था और राष्ट्रीय आय दिया था। हमें निकालना था ह्रास कितना हुआ, तो हमने पहले इसी से चले जीडीपी एमपी से हमने जीएनपी निकाला, अर्थात डी और एन का अंतर किया हमने। इस डी को हमने एन बनाना है तो क्या किया, एनएफआईए को जोड़ दिया, विदेशों से प्राप्त साधन आय को जोड़ दिया, तो हमारा जीएनपी मार्केट प्राइस हो गया। अब इस मार्केट प्राइस को हमने फैक्टर कॉस्ट करना है तो हमने एनआईटी को घटा दिया, कर घटा दिए, अर्थात बाजार में अधिक में बिकता है और उत्पादन लागत कम होती है। तो जो बाजार में बिक रहा है वो कौन सा जोड़ा है, अगर जो लागत किसी वस्तु की लागत है जिसको हम फैक्टर कॉस्ट कहते हैं, फैक्टर कॉस्ट सौ रुपया है और उसमें टैक्स जो लगते हैं इनडायरेक्ट टैक्स वह पचास रुपये, तो बाजार में मार्केट प्राइस क्या हो जाएगी उसकी एक सौ पचास हो जाएगी। अब हमें एक सौ पचास दिया है और टैक्स भी दिया है तो फैक्टर कॉस्ट निकालने घटा देंगे तो ये फैक्टर कॉस्ट निकल जाएगी। इस प्रकार से हम इसको करते हैं। तो अब हमें G N P F C मिल गया, N N P F C दिया है, तो उनका अंतर जो जी का एन से ग्रॉस का नेट का ह्रास हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए आठवां, किसी एक देश, किसी एक देश विशेष में एक वर्ष में कारक लागत पर निवल राष्ट्रीय उत्पाद उन्नीस सौ करोड़ रुपया है। फैक्टर कॉस्ट दिया है, एनएनपी फैक्टर कॉस्ट अर्थात राष्ट्रीय आय। फर्मों और सरकार द्वारा परिवार को अथवा परिवार के द्वारा सरकार फर्मों को किसी प्रकार का ब्याज अदायगी नहीं दी जाती। यहाँ ब्याज का कोई वो नहीं है, एक ब्याज का पोर्शन आया था हमने, अभी देखें किस विधि से निकालना है। परिवारों की व्यक्ति प्रयोज्य आय बारह सौ करोड़ रुपया है, उनके द्वारा अदा किया जाने वाला व्यक्ति कर छह सौ करोड़ रुपया है और फर्में तथा सरकार द्वारा अर्जित आय, फर्में तथा सरकार द्वारा अर्जित आय का जो मूल्य है वह 200 करोड़ रुपया है। सरकार और फर्म द्वारा परिवार को की गई अंतरण अदायगी का मूल्य क्या है?
अर्थात हस्तांतरण भुगतान जिसे हम कहते हैं, जो सब्सिडी के रूप में या सब्सिडी अलग है, जो आपको सरकार द्वारा जो बेरोजगारी भत्ता या वृद्धावस्था पेंशन के रूप में लोगों को दिया जाता है, उसको हम अंतरण अदायगी यहाँ पर रखेंगे। अब हमें जो दिया है उन चीज़ को लिखते हैं। प्रश्न नंबर आठ है, सॉल्यूशन आठवें का, जो ज्ञात है हमें। ज्ञात पहला क्या है, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, जिसे हम N N P at factor cost कहते हैं, राष्ट्रीय आय भी कहते हैं, उन्नीस सौ करोड़ रुपया है। और उसके बाद वैयक्तिक प्रयोज्य आय, वैयक्तिक प्रयोज्य आय, इंडिविजुअल डिस्पोजल इनकम कहते हैं, प्रयोज्य आय, प्रयोज्य आय अर्थात इसमें टैक्स शामिल नहीं है, टैक्स घटा करके है। वैयक्तिक प्रयोज्य आय बारह सौ करोड़ रुपया है। और जो वैयक्तिक आयकर है, वैयक्तिक आयकर है बराबर छह सौ करोड़ रुपया। ये देखिए, अब जो ये दोनों का योग होगा अभी देखेंगे उसको, और उसके बाद हमें दिया है इसमें छह सौ को फर्म और सरकार द्वारा अर्जित आय का योग, जिसके हम प्रतिधारित आय भी कह सकते हैं, जो फर्म और सरकार द्वारा अर्जित आय, कौन सी आय है ये अर्जित आय? ये आय वह है जो सरकार ने अपने पास रख ली है, जो फर्मों ने जो लाभ, लाभ का वह भाग जो अपने पास रख लिया है, जिसको हम कहते हैं एक प्रकार से, जो इस पिछले प्रश्न में हमारे पास आया था, इस प्रश्न में आया था हमारे पास कि जो उसने अपने उपकरणों के लिए व्यय करने के लिए रखा था, उपकरणों के लिए रखा था, उसको हम कहेंगे प्रतिधारित आय। तो ये हो जाएगी कितनी है, ये है हमें दी है दो सौ करोड़ रुपया। अब हमें निकालना क्या है इसमें, देखिए सबसे पहले हम वैयक्तिक प्रयोज्य आय निकाल लेंगे। वैयक्तिक प्रयोज्य आय बारह सौ दिया है, तो बारह सौ से हम, हमें निकालना है कि जो साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, ये भी दिया है, वैयक्तिक आय कर दिया है, और हस्तांतरित आय को निकालने के लिए इस प्रकार से करेंगे। अगर हमें निकालनी है, सीधे हस्तांतरित आय निकालनी है, फर्मों और सरकार द्वारा हस्तांतरित आय, फर्मों और सरकार द्वारा हस्तांतरित आय ज्ञात करनी है, तो बराबर हो जाएगा सबसे पहले जो हमारे पास एनएनपी फैक्टर कॉस्ट था, एनएनपी फैक्टर कॉस्ट, उसमें से हम जो ये आय थी घटाएंगे, प्रतिधारित आय घटाएंगे, और फिर उसमें से वैयक्तिक आयकर घटा देंगे, वैयक्तिक आयकर घटा देंगे, सॉरी हाँ ये आपके इसमें वैयक्तिक थोड़ा चेंज है, थोड़ा सॉरी, ये डायरेक्ट निकालना है तो हम क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले वैयक्तिक प्रयोज्य आय कितनी थी, उस जितना भी ये बन रहा है इसमें से हम जो राष्ट्रीय वाला पोर्शन घटा देंगे इसमें, अर्थात वैयक्तिक प्रयोज्य आय, वैयक्तिक प्रयोज्य आय प्लस वैयक्तिक आय कर, ये तो दोनों उनकी आय थी जो घर ले गया था दो सौ रुपये राजू हजाम राजू, वो दो सौ थी, दो सौ में से अस्सी है, एक सौ अस्सी उसके बाद सॉरी बीस है, एक सौ अस्सी बच रहा था उस प्रकार का है। और धन प्रतिधारित आय, प्रतिधारित आय जो उत्पादन तो है लेकिन वो लाभ है, लाभ के रूप में है, लेकिन लाभ बांटा नहीं गया है और कर भी नहीं दिया है, वो भविष्य के लिए रखा गया है, पूंजी को बढ़ाने के लिए दिया है। प्रतिधारित आय हो गई। अब इसमें से हम घटा देंगे जो N N P factor cost है, तो हमारी हस्तांतरित आय क्या है वो निकल जाएगी। इसके लिए बारह सौ ये थी, धन छः सौ ये थी और धन दो सौ ये, उसमें से उन्नीस सौ घटा देंगे तो ये हो जाएगा आपका बारह छः अठारह दो बीस, दो सौ दो हज़ार ऋण उन्नीस सौ बराबर हो गया एक सौ करोड़ रुपया हस्तांतरित आय थी। इस प्रकार से ये क्वेश्चन हो जाएगा। अब इसके बाद हम जो बाकी क्वेश्चन हैं अगले सेशन में करेंगे। जैसे हमारे पास और भी क्वेश्चन इसमें हैं, एक क्वेश्चन ये बचा है हमारा अभी, ये जो क्वेश्चन एग्जाम में अधिकतर आता है, इस प्रकार से दिए हैं। इनमें हमें ज्ञात करना है वैयक्तिक आय और वैयक्तिक प्रयोज्य आय। ये क्वेश्चन कर लिया हमने, ये क्वेश्चन करेंगे, फिर कल हम और आगे क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, इसमें कुछ अन्य क्वेश्चन भी। तो इस प्रकार से हम राष्ट्रीय आय के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ध्यान देना है कि हम प्रश्न को समझते ही, देखते ही समझ जाएंगे कि इस प्रश्न को हमने किस विधि से हल करना है। जैसे ये प्रश्न दिया है यहाँ पर, एक बार देखिए, ये प्रश्न दिया है, कारक लाभ उत्पाद दिया है, निवल घरेलू उत्पाद G N P N D P at factor cost दिया है, विदेशों से प्राप्त दे दिया, अवितरित लाभ दे दिया, निगम कर दे दिया, परिवार से, इस प्रकार से। तो ये इन चीज़ों को हम एक जो सिस्टम मैंने बताया था, एक चार्ट बनाया था कि जिस प्रकार से हम जीडीपी, एक बार थोड़ा सा रिवीजन देख लें उसको। हमारे पास सबसे पहले G D P M P आता है, अगर हम मूल्य वृद्धि विधि में कहें तो। अब इसमें किसको कैसे बदलना है, इस जी ये है ग्रॉस, ग्रॉस या सकल है, ये डी घरेलू है और ये उत्पादन है, ये एमपी बाजार कीमत है। अब इस सकल से, इस सकल वाले को हमने करना है शुद्ध, या शुद्ध को सकल करना है, वो एक ही बात है, उल्टा हो जाएगा उसका। तो सकल क्या था, जितना राजू हजाम पाँच सौ रुपये घर ले गया था वो सकल था, पाँच सॉरी पाँच सौ रुपया कमाया था उसने दिन भर में, वो सकल था उसका। उसने उसमें से जो घिसावट थी, टूट फूट थी उसकी, कैंची को धार लगाया या उसका जो सेविंग क्रीम खत्म हुआ, जो ब्लेडें खत्म हुई, वो जो चीज़ें घिसावट थी उसको घटा दिया, उसको हम कहते हैं घिसावट व्यय या मूल्य ह्रास, उसको हमने घटा देते हैं, उसको क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, तो शुद्ध निकल जाएगा। अब माना यहाँ उसने पचास घटाया, चार सौ पचास उसका शुद्ध क्या था, शुद्ध घरेलू उत्पाद था, घरेलू चल रहा है अभी। अब ये सकल शुद्ध का खत्म हो गया। अब इस डी को हमने करना है राष्ट्रीय, ये घरेलू था, इसको हमने करना है राष्ट्रीय। तो राष्ट्रीय करने के लिए हम देख रहे थे राजू हज्जाम वाले जब क्वेश्चन में क्या था कि वह विदेशों से कोई संबंध नहीं था उसका, अर्थात उसका वह बंद अर्थव्यवस्था थी, अपनी दुकान थी, अपने क्षेत्र में थी, तो विदेश से कोई संबंध नहीं था। अगर विदेशों से संबंध है तो विदेशों से एन एफ I A कितना हो रहा है, विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय, शुद्ध यहाँ शब्द भी है, शुद्ध का मतलब कितना विदेशी लोगों ने यहाँ से कमा के अपने देश को ले गए और कितना यहाँ के लोग विदेशों में कमा के यहाँ भेज रहे हैं, उसका अंतर। अर्थात विदेशों से आया जो पैसा है उन लोगों ने हमारे देश के नागरिकों ने भेजा और यहाँ से देश से शेष विश्व विदेश को गया, इसका अंतर। अगर ये अधिक है तो प्लस में होगा, ये अधिक है तो माइनस में आएगा। एन एफ I A हो गया। ये बाजार कीमत है, इसको हमने करना है साधन लागत, अर्थात जो साधन लागत थी, अगर हम आय विधि से करेंगे तो डायरेक्ट हमारा साधन लागत ही निकलेगा। तो बाजार कीमत और साधन लागत का अंतर होता है कर। कर कौन से? अप्रत्यक्ष कर। क्या करते हैं, माना किसी वस्तु की जो कॉस्ट है, लागत है, लागत थी उस पर सौ रुपया और बाजार में बिक रहा है पचास में, एक सौ पचास में बाजार में बिक रहा है, इसका मतलब इतना क्या है, टैक्स है। लेकिन कभी-कभी सरकार क्या करती है, कुछ आवश्यक चीज़ों पर सरकार अपनी ओर से व्यय करती है, जिसको हम सब्सिडी कहते हैं। कुछ आवश्यक वस्तुओं पर सरकार अपनी ओर से उसका भुगतान करती है ताकि वह सामान्य जनों तक भी उसकी पहुंच हो सके। जैसे हम एलपीजी गैस की बात करते हैं, उसमें सीधा आपको पता होगा डायरेक्ट बेनिफिट जो आपके खाते में आता है, तो वह सब्सिडी है। तो सब्सिडी क्या करती है, टैक्स मूल्य बढ़ाता है, सब्सिडी मूल्य घटाती घटाती है, सब्सिडी मूल्य क्या घटाती है, घटाती है। तो यहाँ पर हो जाएगा, माना बीस रुपया टैक्स सब्सिडी दी सरकार ने, तो सौ में टैक्स जुड़ा, ऋण बीस रुपया बराबर एक सौ तीस में आई। अब ये ये टैक्स था, कर था, ये लागत थी और ये सब्सिडी थी। तो ये शुद्ध शब्द क्यों है, एनआईटी क्यों कहते हैं इसको? एनआईटी इसलिए कहा कि जो डायरेक्ट टैक्स थे, सॉरी इनडायरेक्ट टैक्स थे, जो अप्रत्यक्ष कर थे, अप्रत्यक्ष कर में से हमने सब्सिडी को घटा के दिया है, तो यह एनआईटी हो गया। अगर कहीं पर अप्रत्यक्ष कर भी दिया है, जो उसके अप्रत्यक्ष कर अभी कहीं पर दे दिया, माना उसकी लागत दे दी आपको, लागत है सौ रुपया और अप्रत्यक्ष कर दे दिए शुद्ध नहीं लिखा, खाली अप्रत्यक्ष कर दे दिया। अप्रत्यक्ष बराबर चालीस रुपया और सब्सिडी बराबर दे दी तीस रुपया। तो बाजार और साधन लागत क्या हो जाएगी उसकी? साधन लागत हो जाएगी उसकी सौ सौ में से सौ में तो चालीस बाजार कीमत है, लागत इतनी थी तो बाजार कीमत, सॉरी हमें बाजार कीमत निकाल साधन दी है, बाजार कीमत निकालनी है तो बाजार कीमत यहाँ पर क्या होगी? साधन लागत, धन, टैक्स और ऋण सब्सिडी, इसका अंतर या दस वैसे लिख दो या यहाँ कर दो नब्बे रुपया, सौ धन चालीस ऋण तीस बराबर नब्बे। कभी कभी क्या होता है कि टैक्स कम सब्सिडी अधिक हो जाती है तो ये माइनस में आ जाएगा। माना अब इसी में दूसरे लागत थी, माना लागत थी सौ रुपया और जो कर थे अप्रत्यक्ष कर वह थे तीस रुपये और सरकार ने सब्सिडी दे दी पचास रुपया। तो अब यहाँ क्या आएगा, जो एनआईटी आएगा वह माइनस बीस आएगा। यहाँ एनआईटी प्लस दस है, यहाँ एनआईटी माइनस बीस, क्योंकि मूल्य बढ़ाया तो तीस रुपया, सरकार ने कम कर दिया पचास रुपया, मतलब अपनी ओर से दिया। तो इस प्रकार से हम इनका अंतर निकालेंगे। तो आज के लिए इतना ही, कल हम अगला क्वेश्चन करेंगे, दो तीन प्रश्न कल और करेंगे, उसके बाद आपको लगभग चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो थैंक यू.